बारिश का मौसम लगभग खत्म हो चुका है, लेकिन अभी भी मौसम विभाग हल्की बारिश की संभावना जता रहा है। nainital में इस बार बारिश पिछले साल की अपेक्षा करीब 250 मिलीमीटर कम हुई है, जो फसलों के लिहाज से काफी महत्वपूर्ण रही। अधिकारियों के मुताबिक बारिश से फसलों को कोई नुकसान नहीं हुआ है। इसके साथ ही कृषि विशेषज्ञों ने किसानों को सलाह दी है कि अगर हल्की बारिश अभी भी होती है तो दलहनी फसलों में बिल्कुल पानी जमा न होने दें। हालाँकि धान के लिहाज से बारिश हानिकारक नहीं है।
फिर भी जो भी वर्षा हुई है वो बड़े ही यूनिफॉर्म तरीके से पूरे जनपद में हुई है और ये दो दो तीन तीन दिन के इंटरवल पे हुई है और यह स्थिति जो है फसलों के लिए बड़ी अच्छी मानी जाती है कि बारिश जो है एक आध दिन के गैप में हो। तो अभी हमारे खरीफ का सीजन चल रहा है तो इस समय वर्तमान में धान है, सोयाबीन है, उड़द है और कुछ हद तक पर्वतीय क्षेत्रों में मड़ुआ है, गहत है। तो ये सभी फसलों के लिए ये लाभदायक है। और मैं किसान बंधुओं से कहना चाहूँगा कि खासकर से जो दलहनी फसलें हैं अथवा सोयाबीन है, इनमें पानी का जमाव न होने दें। यदि पानी उनको लगता है कि खेत में जम गया है तो तुरंत निकासी की व्यवस्था करें। धान में पानी जम जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है।
बारिश के कारण इस बार क्योंकि बारिश कुछ ज़्यादा हुई और कुछ क्षेत्रों में तो इतनी अधिक बारिश हुई है कि जिसके कारण से काफ़ी फसलों को भी नुकसान हुआ है। अब जाकर थोड़ी बारिश रुकी है कि उसके बावजूद भी जो लगातार चेतावनी दी जा रही है कि अगले 48 घंटों में फिर से एक बार बारिश का कहर हो सकता है। तो इससे हमारे भाबर क्षेत्र में भी जो धान की अब गाब में आया है कि बारिश होती है तो उससे कहीं ना कहीं नुकसान होगा। इसी प्रकार ओलावृष्टि होती है तो कहीं ना कहीं पहाड़ों में भी फलों को, अन्य चीज़ों को काफ़ी नुकसान होने की आशंका है।
वहीं किसान इस बात से चिंतित हैं कि मौसम विभाग अभी भी हल्की बारिश तो कभी पहाड़ी इलाकों में ओलावृष्टि का संकेत दे रहा है, जिससे किसानों को फसलों के नुकसान का डर सता रहा है। Punjab Kesari टीवी के लिए हल्द्वानी से तारा जोशी की रिपोर्ट।